अस्सलाम वालेकुम गर्ल्स, ये जो लेक्चर है ये Adonis and the alphabet का है। मैं ये आपको स्टार्ट से करवा रही हूँ। जो Adonis है ये ना ग्रीक मिथोलॉजी का करेक्टर है। Adonis को आ, से ना दो औरतों को प्यार होता है, एक एफ्रोडाइट एक है परसेफोन। जो एफ्रोडाइट है उसका ये जो नाम है ये ग्रीक नेम है और जो उसका रो, रोमन नेम है वो वीनस है। Aphrodite and Venus same person है। सबसे पहले हम इस चीज़ को अंडरस्टैंड कर रहे हैं कि Adonis और alphabet के अंदर क्या रिलेशन है, ये तो हमें बिल्कुल सब कुछ पढ़ने के बाद पता चलेगा। लेकिन सबसे पहले हम उसके मिथ को अंडरस्टैंड कर रहे हैं ये सब कुछ स्टार्ट कहाँ से हुआ है। होता ये है कि जो Adonis है उसे दो goddesses, goddess Aphrodite and Persephone दोनों को प्यार होता है। जो एफ्रोडाइट है वो गॉडेस ऑफ सेक्सुअल लव है और जो परसेफोन है वो गॉडेस ऑफ ब्यूटी है। उसके बाद क्या होता है, Adonis was killed by a pig, ठीक है। तो जो ज़्यूस गॉड होता है तो वो डिसाइड करता है, जिसको ज़्यूस भी कहते हैं, रोमन्स के अंदर जुपिटर भी कहते हैं, तो वो डिसाइड करता है कि जो Adonis है उसने विंटर्स जो सा है अंडरवर्ल्ड में गुजारना है परसेफोन के पास और जो समर्स हैं वो एफ्रोडाइट के पास गुजारनी है, ठीक है, ताकि वो मतलब इक्वली वो शेयर कर सकें उसको Adonis को। उसके बाद हमें पता चलता है जो Adonis है इसको हम लोग रिजेंबल किससे करते हैं, गॉड टमस से भी करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि वो सीजनल बर्थ हो रही है और रीबर्थ और डेथ हो रही है। जैसे क्रॉप्स हैं, हर साल गर्मियों के अंदर गंदम उगती है, उसके बाद उनकी कटाई होती है, वो ख़त्म हो जाती हैं, फिर अगले साल फिर वो दोबारा से गंदम लगती है। तो ये क्या है, सीजनल बर्थ हो रही है। तो क्रॉप सब की सीजनल बर्थ होती है और सीजनल डेथ होती है। तो ये सब क्या है, ये Adonis की क्वालिटीज़ भी हैं। जो Adonis है इसका टेंपल लेबनान के सिटी में है और जो एफ्रोडाइट और वीनस, जिसका नाम वीनस भी है, उसका जो टेंपल है वो बेबेलस में है। अब आप इससे ख़ुद से इमेजिन कर सकते हैं कि जिस तरह आ, हम लोगों की सिटी के अंदर टॉम है हीर का, तो उससे सब लोग ये रिजेंबल करते हैं कि झंग जौन सा है वो मोहब्बत करने वालों का शहर है, यहाँ पर लोगों के पास नोबेल प्राइज़ था, तो लोग क्या उसको करते हैं, मतलब झंग के बारे में कमेंट करते हैं कि यहाँ पे लोग इंटेलिजेंट होंगे। तो ये जो दोनों चीज़ें हैं वही यहाँ पे भी कह रहे हैं कि बेबेलस सिटी को वीनस की वजह से सिटी ऑफ लव और ये सब चीज़ें ली जाती हैं, लेकिन ये भी आगे जाके वो एक्सप्लेन करेगा कि इसकी सिटी की वैल्यू इससे बहुत बहुत ज़्यादा है। फिर उसके बाद जो हक्सले है वो ये बताता है कि विलियम शेक्सपियर ने वीनस की को होमेज देते हुए एक पोएम लिखी वीनस एंड Adonis. उसके अंदर उसने कहा कि Adonis को वो टेम्प्ट करने के लिए, अपनी तरफ बुलाने के लिए क्या मतलब जो उसकी पोइट्री की लाइंस हैं उसके अंदर क्या है, उसकी ट्रांसलेशन है, she will become a grazing pasture for him so that he may feed where he likes, he may even graze on her lips and stray lower over her meadow where the pasture fountain lies. अब वो उसको यहाँ पर टेम्प्ट कर रही है और अपनी बॉडी की तरफ अट्रैक्ट कर रही है।
तो यहाँ पे उसका ये आर्ग्यूमेंट है कि इस टेम्पटेशन और इन सब चीज़ों की वजह से जो शेक्सपियर है इसके वर्क को लस्टफुल और इनअप्रोप्रिएट और अनसूटेबल करके उस वाली कैटेगरी के अंदर डाला हुआ है। तो आगे उसको वो हक्सले जस्टिफाई करेगा कि ये ऐसा नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? उसकी रीज़न ये है। उसके बाद वो उसको कहता है कि शेक्सपियर के काम को आप लोगों ने उसको अनसूटेबल या जो भी उस कैटेगरी में डाल दी है तो वो उसको कंपेयर किससे कर रहा है? पॉप जॉर्ज टेन जो था ट्वेल्व थर्टी टू के अंदर उसने एक क्रिश्चियंस की कम्युनिटी बनाई हुई थी और वहाँ पे वो लोग लोगों को टॉर्चर करते थे। इवन ज़िंदा भी जलाते थे और जितना भी बुरा वो कर सकते थे वो उनके साथ करते थे। तो यहाँ पे वो उसको कंपेयर कर रहा है कि उन्होंने एक बुक लिखी था the hammer of witches ठीक है? और वो जो बुक थी उसके ट्वेंटी एट एडिशंस हुए थे पब्लिश हुए थे फोर्टीन एटी सिक्स से सिक्सटीन हंड्रेड में मतलब दो सेंचुरीज़ के अंदर ट्वेंटी एट उसके पब्लिश हुए थे किस बुक के? The hammer of witches के, जिसके अंदर क्या बताया जाता है? लोगों को टॉर्चर कैसे करना है, ज़िंदा कैसे जलाना है और उन चीज़ों के लिए उकसाया जाता है। वो कहते हैं कि जो रोमन कैथोलिक्स और प्रोटेस्टेंट दोनों थे, उनको इन इस चीज़ में किसी भी किस्म का बुराई नहीं नज़र आती थी। तो वो कहते हैं कि जो वीनस और Adonis की स्टोरी है, वो इनसे तो कम अज़ कम बेहतर है, क्योंकि वो मॉरली और एथिकली मर्डर वगैरह तो नहीं करे, टॉर्चर तो नहीं करे। वो उसमें कहता है कि शेक्सपियर ने जिसको इमेजिनरी तौर पे कहा है कि grazing on my lips and stray lower तो वो जब वीनस है वो तो गॉडेस ऑफ सेक्सुअल लव ही है तो हम उससे यही एक्सपेक्ट करेंगे। और जब एक मेल और फीमेल हैं और वो they are in love या वो फीमेल उसको अट्रैक्ट करने की कोशिश कर रही है तो वो इस टाइप की ही चीज़ें करेंगे। हमें इस चीज़ को नेचुरल लेके एक्सेप्ट करना चाहिए। और वो कहते हैं this is thousand time less less wicked than the wicked action of torturing people, even burning them alive through intoxication. अब यहाँ पे हमें क्या क्लियर हो रहा है कि ये जो शेक्सपियर का काम था उसको हक्सले डिफेंड कर रहा है सिर्फ इसलिए कि उसके अंदर सेक्सुअल बातें हुई हैं, लेकिन लोगों को ज़िंदा जलाना और टॉर्चर करने से वो बहुत बहुत बेहतर है। और उसके बाद वो इसको और इवन एक्सप्लेन करता है कि वो एक सिंपल स्टोरी शेक्सपियर ने बताई है जिसके अंदर वीनस भी है, Adonis भी है, और उसको जब वो पेग मार देता है तो वो एक सिंपल स्टोरी है और उसके बाद वो मतलब उसकी डेड बॉडी देख के डर जाती है। तो this is like simple tragic story, तो इसमें कुछ भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना उसको लस्टफुल और मतलब वो आपने उस कैटेगरी में डाल दिए। उसके बाद उसने दो तीन लोगों को और एक्सप्लेन किया है जिसमें जर्मिया भी है, डंटे भी है, कि इन लोगों के साथ भी ऐसे ही हुआ है कि उनके काम को उन्होंने मिसअंडरस्टैंड किया है।
इसके बाद वो क्या है? Phoenician city of Byblos as the birth place of the alphabets. अब वो एक्सप्लेन करने वाला है कि जो बेबलस सिटी है इसको बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जाती है उसकी जोग्राफिकल इम्पोर्टेंस की वजह से, क्योंकि वो मेडिट जो है एंशियंट मेडिटेरियन सी स्पॉट था, सी पोर्ट था और मतलब बहुत सी उसकी बाउंड्री और वेस्टर्न यूरोपियन कंट्री से मिल रही थी, तो उससे ज़्यादा उसकी वैल्यू है। वो क्यों वैल्यू है? हक्सले के अकॉर्डिंग जो बेबलिस, अब यहाँ पे हक्सले बताता है कि बेबलिस का कॉमन नाम एक प्लांट का भी लिया जाता है, प्लांट जो बिल्कुल लंबे लंबे तिनकों की तरह है और वो वाटर में उगता है और वो किस लिए यूज़ होता है, जैसे हम कलम नहीं बनाते लंबी लंबे स्टिक से, तो वो उस तरह राइटिंग मटेरियल के लिए यूज़ होता था। वो बेबलिस और बेबलिन टेकल जो सा है उसके अंदर मेंशन है, किसकी किसने मेंशन किया है, होमर ने और हेरोडोटस ने। किस में, किस एज में किया है, forty four eighty to four twenty five B C के अंदर, जो ग्रीक फादर ऑफ हिस्ट्री था, मतलब जो हेरोडोटस था, डॉटस था, उसने क्या था, Greek father of Greek father of history थी, मतलब वो तो ही वॉज लाइक ग्रीक्स के अंदर पहला बंदा था जिसने सबसे ज़्यादा हिस्ट्री की बुक्स लिखी थी और उसने बेबेलिस सिटी को मेंशन किया था और इस पेन को मेंशन किया था। तो इसका मतलब ये है कि उस टाइम भी वहाँ पे बेबेलिस सिटी के अंदर लिखा जा रहा था। और होमर के टाइम पे भी आप लोगों को पता है, आप लोगों के सिलेबस में भी है, होमर की एपिक्स के बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए। तो वो जिस सेंचुरी में बिलोंग करते थे, ninth to tenth century before Christ के अंदर, तो वो उस टाइम भी बेबेलिस सिटी के अंदर लिखा पढ़ा जा रहा था। उसके बाद वो इस चीज़ को थोड़ा सा और एक्सप्लेन करता है कि बेबेलिस जो सा है वो बिबली बिबलॉन, Babel and afterward a book, ये जो वर्ड्स हैं ये एंड पे बुक बन गए हैं। तो इसका मतलब ये है कि it was here in the city of Byblos about three five thirty five hundred years ago the same nameless. अच्छा, वो कह रहा है कि thirty five three thirty five hundred years ago एक ने मतलब कोई इम्पोर्टेंट नेमलेस पर्सन था जिसने एबीसी को परफेक्शन दी थी बेबलिस सिटी के अंदर। इन सब रेफरेंस की वजह से हमें क्लियर होता है कि वहाँ पे लिखा पढ़ा भी जा रहा था, होमर ने भी उसी चीज़ को फॉलो किया है और वहाँ पे ही वो कलम बन रहे थे जिससे लिखा जाता था। तो इससे हमें पता चलता है कि alphabet की जो बर्थ प्लेस है या जहाँ से उनका स्टार्ट हो रहा है वो कौन सी जगह है, बेबलिस है। अब उसका वो एक और रेफरेंस दे रहा है, किंग एरहान जो क्या कहते हैं रूल किया है उसने थर्टीन्थ सेंचुरी के अंदर, थर्टीन सेंचुरी बिफोर क्राइस्ट, हज़रत ईसा के पहले से भी पहले। तो उसके जो क्रेव है या जो उसकी डेड बॉडी है या कफन है उसके ऊपर भी अल्फ़ाबेट्स के alphabet के जो हैं क्या कहते हैं उनको वर्ड्स पाए गए हैं। इसका मतलब ये है कि उस टाइम भी अल्फ़ाबेट्स एग्जिस्ट करती थी और वो भी यहीं पे ही था। लेबनीज़ जो थे आर्कोलॉजिस्ट, उन्होंने इसकी डेड बॉडी फाइंड की है और इसका सबूत ये भी है कि वो म्यूज़ियम के अंदर पड़ी है और आप वहाँ पर जाके भी बिरट के म्यूज़ियम के अंदर पड़ी है, तो वो वहाँ के ऊपर हम लोग अभी भी जाकर देख सकते हैं कि उसकी राइटिंग्स जो थी उसके अंदर अल्फ़ाबेट्स वगैरह थी। इन सब रीज़न्स की वजह से वो आगे से हक्सले हम सब लोगों को कहना चाहता है कि हम we should be thankful उस पर्सन के जिसने ये अल्फ़ाबेट्स को बनाया और हमें तो बल्कि उसको हेलो। फिर हक्सले हमें बताता है compatibility of birds with monotheism. Monotheism क्या है? बिलीफ ऑफ वन गॉड। अब इसके अंदर क्या हो रहा है कि वो हमें डिफरेंट एग्जांपल्स बता रहा है जहाँ पे जानवर या जो कोई भी हैं वो वर्शिप के दरमियान में आ रहे हैं तो उनको कोई भी बुरा नहीं समझ रहा। अदरवाइज़ आपको पता है कि जानवरों से सब डरते हैं। उसमें फ़र्स्ट एग्जांपल वो ये देता है कि चर्च के अंदर एक अनएक्सप्लेनेबल सी बात है जो संडे के चर्च के अंदर उसने नोटिस की। उसमें क्या हो रहा है कि कुछ चिड़ियाँ उड़ रही थी और उनको किसी ने भी उनके ना शोर से कोई तंग तंग हुए, बल्कि जो उनकी संडे वो सर्विस होती है, संडे को जो इबादत करते हैं उसके अंदर वो उनको एक्सेप्ट किया जाता है या मतलब उनसे कोई बॉदर नहीं होता। उसके बाद वो कहता है कि वही वाली स्पैरोज़ जो बेबुलस की हैं, मोहम्मदियन पिजन्स, जैसे आपको पता है मस्जिदों में और हमारी इबादत गाहों के अंदर कबूतरों को आने दिया जाता है, बल्कि उनको वहाँ पे खाना भी दिया जाता है। तो इस वजह से उसने मोहम्मदियन पिजन्स कहा है कि मोहम्मद के फॉलोअर्स के पिजन। तो वो जो उनसे हैं मॉस्क के, सीरिया के दमस्कस की मॉस्क के अंदर भी हैं, तो उनको भी कुछ भी कोई नहीं कहता। और उसके बाद वो कहता है कि सीरिया की जो मॉस्क है वहाँ पे इवन अगर बर्ड्स किसी के ऊपर बीट कर देते हैं तो वो उनको कुछ भी नहीं कहते, बल्कि जो दाढ़ी वाले मुसलमान होते हैं वो एक स्माइल जो उनसे देते हैं उनको और आगे चले जाते हैं। उसके बाद कहता है कि सेम उसी जगह पर किसका है, फ़िश गॉडेस का जो टेम्पल है नॉर्थ सीरिया में, वहाँ पे बर्ड्स, अब बर्ड्स के अंदर कौन कौन से ईगल्स हैं, बेयर्स हैं, इवन लायंस भी आराम से फिर रहे हैं, वर्शिपर्स जो इबादत कर रहे हैं उनके दरमियान में, लेकिन उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। ओके, यहाँ पे हक्सले हमें क्या बता रहा है, prevalence of non humanitarian attitude towards animal species. अब यहाँ पे वो एक किस्सा बताने वाला है जिसके अंदर सेंट डोमिनिक है, डोमिनिक, हाँ जी। तो उसने क्या किया है कि वो लोगों को चर्च के अंदर इबादत कर रहा था या मतलब उनको वो जिस तरह बयान दे रहा था, तो बीच में क्या है, ये एक चिड़िया आई है और वो डिफरेंट लोगों के सरों पे जंप करना शुरू हो गई हैं। तो उसने क्या किया कि उस चिड़िया को पकड़ लिया है और उसको एक वन बाय वन एक एक पर जो है वो तोड़ तोड़ के फेंकने लगे और साथ में क्या कह रहा है you rich you rogue ठीक है, वो तुम बहुत ही नॉटी या मतलब शरारती हो तो इस तरह कह रहे हैं। और उसके बाद जितने भी वहाँ पे ब्रदर्स और सिस्टर्स बैठे थे, वो सब गला फाड़ फाड़ के उसके साथ हंसना शुरू हो गए। ठीक है, वो उसकी पेन को एंजॉय कर रहे थे। अब वो ये कह रहा है कि इनको मतलब चिड़िया को टॉर्चर करने की मतलब पता चल रहा है कि वो कितना बुरा इंसान था, ठीक है। अब ये कोई लॉजिक नहीं है कि चिड़िया के अंदर ईवल स्पिरिट आ गई थी, इसलिए वो लोगों को तंग कर रही थी। ये सिर्फ सुपरस्टिशन है कि मतलब कोई रूह या किसी भी तरह का कोई काम चिड़िया कर रही है किसी और के कहने के ऊपर। तो वो ये कहता है कि बारह साल जो इतनी मेहनत करके ये सेंट डोमिनिक ने इतनी पढ़ाई की अपने क्रिश्चियन रिलीजन का तो इस रिलीजन का क्या फ़ायदा जिसके अंदर उसने सिर्फ रट्टे लगा लिए हैं अपनी दीनी किताबों के और फिज़िकली वो क्या कर रहा है? एक नॉन ह्यूमन काम कर रहा है और दूसरों की पेन को एंजॉय कर रहा है। यहाँ पे उसने ये पूरा वाक़या एक्सप्लेन किया और उसके अंदर ये बताया है कि रिलीजियस पीपल को मतलब सारे अच्छा काम करें या उससे कुछ अच्छाई आ जाए, ये ज़रूरी नहीं है। ओके, अब हक्सले बात करता है जो हिंदू कॉन्सेप्ट ऑफ नामा रूपा है और उसकी सीरियसनेस और non seriousness of the world. इसके अंदर सबसे पहले वो ये बता रहा है कि हम सब लोग जौन से हैं this way और that way language को यूज़ करते हैं। Uh, कुछ लोग पंजाबी यूज़ करते हैं, कुछ लोग इंग्लिश यूज़ करते हैं, कुछ लोग रशियन यूज़ करते हैं। जिसकी जो लैंग्वेज है वो उसको यूज़ करता है अपने माइंड को या जिस चीज़ को भी उसने एक्सप्रेस करना है, हर एक को लैंग्वेज चाहिए होते हैं। वो कहते हैं कि हमने विद the help of ये लिंग्विस्ट्स जो हैं या जो भी डिफरेंट ऑन्टोलॉजिस्ट हैं या जो भी मेथड्स हैं, इनसे हम लोगों ने चीज़ों को अंडरस्टैंड किया कि हम लैंग्वेज को किस तरह यूज़ करते हैं। ठीक है, उसके बाद वो ये बात करता है कि इंडियन एक कॉन्सेप्ट, सॉरी हिंदू एक कॉन्सेप्ट है नामा रूपा का। नामा रूपा को आप लोग, हम लोग जैसे हमें हिंदी का थोड़ा सा आइडिया है, नामा का मतलब नाम और रूप का मतलब किस तरह की उसकी शक्ल है, फॉर्म क्या है। तो नामा और रूपा, इसके अंदर वो सिंपल नामा का मतलब नेम और रूपा का मतलब फॉर्म, ठीक है। तो इससे हमें ये पता चल रहा है कि दुनिया की हर चीज़ नामा और रूपा से बनी हुई है, ठीक है। जब ये दोनों चीज़ें मिलती हैं तो पूरा वर्ल्ड कंप्लीट हो जाता है, जिसके अंदर सब्जेक्टिविटी है और ऑब्जेक्टिविटी है। जब हम टेबल को हाथ लगाते हैं तो वो उसका सब्जेक्टिव मतलब सॉलिड सॉरी जब हम उसको हाथ लगाते हैं तो वो ऑब्जेक्टिव सॉलिड चीज़ हमारे हाथ में आती है, और जब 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 सब्जेक्टिविटी होती है तो उसका आइडिया जो हमारे माइंड में होता है, जब वो दोनों चीज़ें मिलती हैं तो होल वर्ल्ड कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। ये सिंपल कॉन्सेप्ट है हिंदू कॉन्सेप्ट नामा रूपा का। उसके बाद वो कहता है कि कोई that no language is perfect, no vocabulary is adequate to the requirement of the given universe. उसने आगे से कहा है कि कोई भी वर्ड जो है वो कंप्लीट या परफेक्ट नहीं है। फॉर एग्जांपल अगर हमने किसी बुक का नाम बुक रख दिया है तो अगर उसको कोई किताब कह रहा है तो वो गलत नहीं है, कोई उसको नोट्स कह रहा है तो वो भी गलत नहीं है। तो इसका मतलब ये कोई फिक्सिटी नहीं है इन चीज़ों के अंदर।
उसके बाद वो कहता है but not more serious than it deserve because wisdom comes on to those who have learn how to talk, learn and write without overvaluing the language. वो कहते हैं कि नॉलेज उन लोगों के पास आ गई जिन लोगों ने बात करना शुरू कर दी है, जिन्होंने रीड करना शुरू कर दिया, राइट करना शुरू कर दिया, लेकिन लैंग्वेज को वो इम्पॉर्टेंस नहीं दी कि वो कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करी है हमारी लर्निंग में और इन सब चीज़ों के अंदर। अब हक्सले बात करता है multiplicity of pictogram, ideogram, phonogram and hierography graphic as the rationale of the invention of the alphabets. यहाँ पे वो डिफरेंट टाइप ऑफ राइटिंग्स को डिस्कस कर रहा है और साथ में क्या कह रहा है उनकी वजह से या उनके साइड बाय साइड जो इन्वेंशन हुई है अल्फ़ाबेट्स की। सबसे पहले उसने लिखा है कि जो एरिस्टोटल था उसने कुछ ख़ास इंपॉर्टेंट नहीं लिखा, जो अपने स्टूडेंट्स के साथ वो बात कर रहा था प्लेटो, उसको उसने सिर्फ वो स्टेट किया है। उसके बाद वो कहते हैं चाइनीज़ जो उनसे हैं उन्होंने हमेशा लैंग्वेज पर फोकस किया और उन्होंने जो है इम्प्रेसिव लैंग्वेज का यूज़ किया है। उसके बाद वो इजिप्शियंस पे आ गया है। इजिप्शियंस के बारे में बता रहा है कि उन्होंने क्या किया है, सिंबल्स के थ्रू राइटिंग लिखा है। अगर आप लोगों में किसी ने ममी मूवी देखी है या आप लोग इजिप्शियन लैंग्वेज को सर्च करो या पुरानी वाली को, तो वो उनकी जो केव्स हैं उनके अंदर आपको पिक्चर्स नज़र आएंगी जिसके थ्रू उन्होंने कम्युनिकेट किया हुआ है। एंशियंट सुमेरियन जो उनसे हैं उनको भी यही है कि उन्होंने पिक्चर्स में किया है। उसके बाद वो ये कहता है कि हमें तो उस बंदे को क्रेडिट देना चाहिए जिसने अल्फ़ाबेट्स बनाए हैं और उसने जो ये हज़ारों साइन लैंग्वेज और फ़ोनो पिक्चर्स और ये सब चीज़ों किसको किस, किसने रिप्लेस कर ली है, reducing these hundreds of sign to less than thirty, thirty से भी कम अल्फ़ाबेट्स के अंदर उसने उसको रिड्यूस कर दिया है। उसने कहा by choosing these twenty to thirty consonant and vowels, तो वो हम क्या करें, एक पूरी लैंग्वेज बना दिया है। uh, सिर्फ मतलब आपको पता है एबीसी के अंदर ट्वेंटी समथिंग होते हैं अल्फ़ाबेट्स, तो हम पूरी की पूरी बात कम्युनिकेट किस में कर लेते हैं, उन्हीं अल्फ़ाबेट्स को यूज़ करते हुए। तो आप खुद सोचें कि अगर आप लोगों को पिक्चर लैंग्वेज में करना होता और उसकी राइटिंग किसी की बुरी होती तो ये कम्युनिकेट हो सकता था। इसका मतलब ये है कि डिफरेंट जगहों की लैंग्वेज समझने के लिए हमें डिफरेंट काम करना पड़ते हैं। तो ये जो एबीसी ने यूनिटी क्रिएट कर दी है उसके लिए उसने कहा है कि हम लोगों को तो उसको thank you बोलना चाहिए अननोन लेटर मेकर को, जिसके बारे में हम कुछ भी नहीं जानते और उसने ये अल्फ़ाबेट्स बनाई हैं। अब एट the end Huxley बात करता है the need of merger of the clear knowledge of the outer self with the obscure knowledge of the introspection. अब यहाँ पे वो ये कह समझाना ये चाह रहा है कि किस तरह दुनिया की हर चीज़ आपस में जुड़ी हुई है। वो कहते हैं the many dimensional pattern of our knowledge is infinite in extent, infinite in duration, infinite in significance, infinite in the awareness of its infiniteness. यहाँ पे वो बता रहा है कि दुनिया की टाइम जो उनसे हमें नहीं पता उसकी लिमिट क्या है, उसकी इम्पोर्टेंस का हमें नहीं पता और हमें ये भी नहीं पता कि कितनी ये लिमिट है, ठीक है। तो वो इन सब चीज़ों से हमें क्या पता चल रहा है, लेकिन कहता है there exist a co-varying togetherness of all things. जैसे उसने शुरू से एंड तक बताया कि Adonis का alphabet से क्या ताल्लुक़ है और उस अल्फ़ाबेट्स को हम अभी तक कैसे यूज़ कर रहे हैं और कितनी सेंचुरी सेंचुरीज़ पुरानी ये अल्फ़ाबेट्स हैं। तो वो यहाँ पे ये बता रहा है कि हम सबका आपस में कोई ना कोई ताल्लुक़ है, सब चीज़ें आपस में किसी ना किसी वजह से जुड़ी हुई हैं। वो कहते हैं our such tendency is duly confirmed by our alphabetic writing. इसी जो हम अल्फ़ाबेट्स को यूज़ कर रहे हैं तो हमारे से सेंचुरीज़ पहले लोगों ने भी यही यूज़ की हैं और अब भी पूरी दुनिया के अंदर इसी को यूज़ कर रहे हैं। वो कहते हैं our universe is a rich mixed bag of disparate items. हमारे यूनिवर्स के अंदर सब चीज़ें अलग अलग चीज़ों से भरी हुई हैं और मतलब उसमें बहुत सी वेराइटीज़ है। In one sense or the other nothing is irrelevant to anything. कोई भी चीज़ आपस में जुड़ी हुई नहीं है। This means that there is togetherness of all things in the endless uh, heredity of the living and interacting patterns. तो वो ये बताना यहाँ पे समझाना चाह रहा है कि सब चीज़ें आपस में जुड़ी हुई होकर भी नहीं जुड़ी हुई और फिर भी सब चीज़ें अलग अलग होते हुए भी आपस में जुड़ी हुई हैं, ठीक है। जनरली वो कहता है कि हम लोग नॉर्मली इन सब चीज़ों का इम्पोर्टेंस हम लोग नहीं देते, लेकिन हमें देनी चाहिए। Today our knowledge in every field of life is matchless wider than the one available in the past. वो कहते हैं कि हम लोगों को अब चीज़ों की ज़्यादा चीज़ों की अंडरस्टैंडिंग है जितने हम लोगों के फोर फादर्स को नहीं थी, और हम इन चीज़ों को ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ सक रहे हैं। This means that we must carry inward our clear external knowledge through the process of self examining. तो हमें इन चीज़ों को सामने रखते हुए सोचना चाहिए कि यहाँ पे ये सब चीज़ें कैसे एग्जिस्ट करती हैं। जैसे पोलो कोएलो एक नॉवेलिस्ट है, उसकी एक है कि मैंने, जिसको वो हिंदी मूवी के अंदर भी शाहरुख खान ने भी यूज़ किया है, हम मैंने जिस चीज़ को पाने की कोशिश की है तो पूरी यूनिवर्स ने उसको मुझे पाने के अंदर हेल्प करी है।
तो the thing is that ये उसका कॉन्सेप्ट है जिसको मतलब ये भी उसी चीज़ को एक्सप्लेन कर रहा है कि जब हम लोग हमारी जो पूरी दुनिया है उसकी हर हर चीज़ हमसे लिंक्ड है। Because हमारे फोर फादर्स जो उनसे हैं, किसका जीन्स किसमें आया है और किस तरह हम लोगों के रिलेटिव्स मतलब दूर दराज में हैं और उनके आपस में क्या रिलेशन है, ये सब चीज़ें आपस में इंटरलिंक होते हुए, क्योंकि हम सब ह्यूमंस हैं और उसके अलावा भी हम सब अलग अलग ह्यूमन बीइंग्स हैं। तो ये टुगेदरनेस का वो एक एलिमेंट एक्सप्लेन करना चाह रहा है कि सब चीज़ें इकट्ठी भी हैं और सब चीज़ें अलग भी हैं। Okay thank you class.